हेलो एवरीवन, Raman's Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी आलू की सब्जी, सूजी की पूड़ी और सूजी के पराठे की रेसिपी। इससे पहले हम आगे बढ़ें, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। पहले आलू की सब्जी बनाएंगे। देखिए, मैंने 500 ग्राम आलू जो है बॉईल कर लिए हैं। एक मिक्सर ग्राइंडर लिया है, इसमें मैंने दो टमाटर चॉप करके डाले हैं, तेरह चौदह मैंने लहसुन की कलियाँ डाली हैं, ज़रा सा अदरक डाल रही हूँ, साथ ही मैं इसमें पाँच से छः हरी मिर्ची डाल रही हूँ। इसे पीस लिया है। इसे और स्मूथ करने के लिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। एक और बार ग्राइंड कर लेते हैं। आप देख सकते हैं स्मूथ प्यूरी बनकर तैयार है। ये कढ़ाई मैंने गरम कर ली है, इसमें मैं पाँच से छः टेबल स्पून ऑयल डाल रही हूँ। इसके बाद तेल गर्म होने के बाद ही हम इसमें आधा चम्मच राई और आधा चम्मच जीरा डाल रही हूँ। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे पकने देते हैं। जैसे ही हमारा जीरा और राई पक जाएगा उसके बाद मैं इसमें ये जो प्यूरी हमने तैयार की थी ये भी डाल दी है मैंने। दो मिनट तक इस तरीके से प्यूरी पकाने के बाद मैं इसमें एक चम्मच लाल मिर्ची, साथ ही मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। एक चम्मच नमक डाल रही हूँ, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ज़रा सी हल्दी डाल रही हूँ, हल्दी इसमें थोड़ी कम डालेंगे। साथ ही इसमें आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ। इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें। इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं हमारे मसाले में कितना अच्छा कलर आ चुका है। अब ये आलू इस तरीके से मैं हाथ से ही स्क्वीज़ करके डाल रही हूँ। इस तरीके से जितने भी ये बॉयल आलू हैं ये मैं डाल दूँगी। देखिए, इसको मिक्स कर लेते हैं। दो मिनट तक आपको इसी तरीके से जो हमारे आलू है इसको पकने देना है, इसको थोड़ा और बफाने देना है। इस तरीके से मिक्स करने के बाद देखिए दो मिनट बाद हम डालेंगे पानी। एक गिलास पानी डाल रही हूँ मैं। देखिए इसे मिक्स कर लेते हैं। देखिए अगर इसमें थोड़े मोटे मोटे आलू अगर आपको लग रहे हैं तो इस तरीके से आप इसको मैश कर सकते हैं। देखिए मिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हैं जो हमारी सब्ज़ी है बिल्कुल बनकर तैयार है। धनिया पत्ता से इसे गार्निश कर देंगे और ये जो हमारी सब्ज़ी है बनकर तैयार है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब चलते हैं इसे सर्व करने के लिए।
देखिए हमारी आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार है। इसको धनिया पत्ता से मैंने गार्निश कर दिया है। अब हम बनाएंगे सूजी की पूड़ी। चलिए इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ।
देखिए एक बड़ा बाउल लिया है मैंने, इसमें आधा कप सूजी डाल रही हूँ और एक कप आटा। साथ ही मैं इसमें एक चम्मच नमक डाल रही हूँ और एक चम्मच लाल मिर्ची। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा धनिया पत्ता डाला है। पानी डाल दे रही हूँ मैं एक कप, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे।
और हम इसका डो तैयार कर लेते हैं। देखिए थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें और इसका जो डो है वो रेडी कर लें। थोड़ा सा तेल या घी आप अपने हाथों में लें इस तरीके से और इसको अपने पाम्स में मलें। उसके बाद फिर से इस पर कोट करें आटे पे ताकि जो इसका डो है वो और स्मूथ हो जाए। देखिए डो बिल्कुल बनकर तैयार है। थोड़ा सा तेल और आप अपने हाथों में मल लें। उसके बाद हम इसे, इसके जो बॉल्स हैं वो बना लेते हैं। मीडियम साइज़ के बॉल्स आप बना लें इस तरीके से। पूरे आटे के आप बॉल्स बना लें। देखिए ये जो रेसिपी है बहुत ही आसान है और पूड़ी बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। इसी तरीके से सारे बॉल्स मैं बना ले रही हूँ, आप देख सकते हैं। और ये सारे जो हमारे बॉल्स हैं बनकर तैयार हैं। थोड़ा सा तेल मैं इसमें लगा दे रही हूँ, साथ ही थोड़ा सा सूखा आटा भी डस्ट कर दे रही हूँ। उसके बाद हम ये पूड़ी बना लेते हैं। प्रॉपर शेप में, प्रॉपर सर्कल शेप में ये पूड़ी बनाएं। इस तरीके से देखिए आप बेलते जाएं और ये जो हमारी पूड़ी है बनकर तैयार है। देखिए एक पूड़ी बन चुकी है, इसी तरीके से दूसरी भी बना ली है मैंने। एक और दिखा देती हूँ आपको किस तरीके से आपको बनानी है। देखिए बहुत ही इजी है ये पूड़ी बनाना और जल्दी बनकर तैयार भी हो जाती है। देखिए ये वाली पूड़ी भी हमारी रेडी है। इसी तरीके से मैंने सारी पूड़ियाँ बना ली। हम इसे डीप फ्राई करेंगे। तेल को आपको गर्म होने देना है, उसके बाद ही डालना है। देखिए इस तरीके से सेंटर में से प्रेस करें, जो अपना झाड़ा होता है उसे बीच में से दबाते जाएं। हल्का प्रेस करें तो अपनी जो पूड़ियाँ हैं वो फूलती जाएंगी। आपको इसको तब तक पकाना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती है। आप देख सकते हैं ये एक पूड़ी बनकर तैयार है। इसी तरीके से हम और पूड़ियाँ तल लेंगे। देखिए इसे भी मैंने डाला और इस तरीके से सेंटर में इसको प्रेस करेंगे। इसको आपको थोड़ा जैसे ही प्रेस करेंगे आप देखेंगे आपकी जो पूड़ियाँ हैं वो फूलती जाएंगी और ये गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे और ये हमारी पूड़ी जो है बनकर तैयार है। इसी तरीके से सारी पूड़ियाँ आप तल लें और ये हमारी क्विक इजी सूजी पूड़ी बनकर तैयार है। देखिए अगर आप ऑयली अवॉइड करना चाहते हैं डीप फ्राइड वाला, तो आप सूजी का पराठा भी बना के खा सकते हैं। डो की रेसिपी मैं आगे ऑलरेडी बता चुकी हूँ। थोड़ा सा घी लगाकर अब इससे हम बॉल्स बना लेते हैं। घी मैंने इसलिए लिया है ताकि ये जो आटा है हमारे हाथ में चिपके ना। इस तरीके से डो की जो बॉल्स हैं ये तैयार कर लेंगे। अब हम ये जो बॉल्स हैं इसको पराठा बनाएंगे इसका। देखिए इस तरीके से इसको पहले सर्कल में मैंने बेल लिया है। आप जैसा शेप देना चाहें वैसा शेप दे सकते हैं। इस तरीके से फोल्ड कर कर दोनों साइड से इस तरीके से फोल्ड करूँगी मैं। थोड़ा सा आटा और लगाऊंगी इसमें, उसके बाद इसे बेल लूँगी। इसी तरीके से आप सारे पराठे बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप ध्यान से बेलें, जो शेप में आप पसंद करते हैं उस शेप में आप पराठे बनाकर तैयार कर सकते हैं। देखिए मैंने जो हमारा पराठा है मैंने बेल लिया है और ये प्रॉपर तैयार है। तवा मैंने गरम कर लिया है। इसमें मैं थोड़ा सा घी डाल रही हूँ। आप चाहें तो ऑयल भी डाल सकते हैं। घी बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है और घी हेल्दी भी होता है ऑयल के कंपैरिजन में। देखिए इसे हम सेक लेते हैं अच्छी तरीके से।
इस साइड भी मैं घी लगा दे रही हूँ और अपने पराठे को हम दोनों तरीके से अच्छी तरीके से सेक लेंगे। देखिए, और थोड़ा सा घी लगा दिया है मैंने। आप देख सकते हैं हमारा जो पराठा कितना अच्छा दिख रहा है, सिक चुका है, प्रॉपर सिक रहा है। थोड़ा सा और सिक लेते हैं। मीडियम फ्लेम पर सेकें, कभी पराठा जलेगा भी नहीं और बहुत ही अच्छा रेडिश पराठा बनेगा। दिखने में भी बहुत अच्छा होता है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी होता है। और ये जो हमारा पराठा है बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी इजी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़
मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि जो मेरी लेटेस्ट अपडेट है आप तक पहुँच सके।